हेलो बच्चों, placement cell India में आपका स्वागत है। मैं प्रमोद कुमार पांडे आज आपको इजराइल देश में निकली हुई बम्पर भर्ती के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इजराइल कंट्री में बम्पर भर्ती निकली हुई है, जिसमें जिन्होंने पढ़ाई नहीं किया है वो, जिन्होंने आठवीं, दसवीं या आईटीआई किया हुआ है, सारे बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सैलरी भी काफ़ी आकर्षक है, लगभग एक लाख चालीस हज़ार पर मंथ सीटीसी आपको मिलेगा। सीटीसी मतलब कुछ डिडक्शंस भी होंगे, कुछ कटौती, कटौतियाँ भी होंगी, उसके बारे में आपको आगे जानकारी देने वाला हूँ। इससे पहले मैं बता दूँ, जो बच्चे इस कंपनी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या चाहती हैं, इसमें लड़के और लड़कियाँ दोनों ही पार्टिसिपेट कर पाएंगे, तो वो एक मैंने डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उस गूगल फॉर्म को ज़रूर भरेंगे। गूगल फॉर्म में आपका मैं भी आ, कुछ व्यवसाय बताऊंगा, उसी व्यवसाय में जो आप करना चाहते हैं वो भरना होगा। इसके बाद इसमें एक आईडी मांगी गई है। आईडी में आप अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक छोड़कर जो भी आपके पास आईडी हो, जैसे आपका राशन कार्ड हो सकता है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, आपकी वोटर आईडी कार्ड हो सकती है, या अन्य कोई भी आपके पास आईडी प्रूफ हो, आप उसका आईडी का नाम डालेंगे, कौन सी आपके पास आईडी है, साथ ही साथ उसका नंबर डालेंगे कि मान लीजिए वोटर आईडी कार्ड उसका नंबर, और आपके पास जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है उसका नंबर, ऐसा ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह मेंशन कर देंगे और फिर आप डालेंगे उसको। दूसरा क्या है कि व्यवसाय मैंने बोला है किस व्यवसाय में आप करना चाहते हैं, तो मैंने चार टाइप के व्यवसाय दिए हैं, आप उन्हीं व्यवसाय को उसमें डालेंगे। इसके बाद फिर आपका एड्रेस जो भी आपका होगा उसमें आप डालेंगे। तो चलिए मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि क्या-क्या वैकेंसी है और क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं। <clears throat> अभी आपको पता है कि इजराइल में युद्ध हो रहे हैं, उसमें मतलब काफ़ी क्षतिग्रस्त मामला हो गया है, काफ़ी मतलब उसमें बिल्डिंगें टूटी हैं, तो उन्हीं के रिपेयरिंग के लिए भारत सरकार से बच्चे मांगे गए थे। इजराइल सरकार ने भारत सरकार से कांटेक्ट किया और उनको श्रमिकों की रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पर श्रमिकों को रोज़गार दिए जाने वाले दिए जा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं जो रोज़गार है सिरेमिक टाइल्स में है, प्लास्टरिंग में है, फ्रेम वर्क शटरिंग कारपेंटर में है, आयरन बेंडिंग में है। तो मैंने अभी बोला था कि आपको व्यवसाय डालना है, तो व्यवसाय में आप इन्हीं चार व्यवसाय को डालेंगे जो आप करना चाहते हैं। लगभग सारे राज्यों में बच्चे लिए जा रहे हैं, हरियाणा से भी लिए जा रहे हैं, छत्तीसगढ़ से भी लिए जा रहे हैं। हर राज्य से बच्चों को मांगा जा रहा है। जैसे यूपी में आ, की मैं बात करूँ तो यूपी में दस हज़ार बच्चों की अभी रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे हमको टारगेट जो मिला है दस हज़ार बच्चों का है। तो दस हज़ार बच्चों का डाटा हम लोग को देना है और जो भी आपका डाटा जाएगा उसमें आपको जो भी रिलेटेड आपके पास जॉब विवरण है वो आपको आना चाहिए। जैसे सिरेमिक टाइल्स है तो मतलब टाइल्स वाइल्स आपको लगाना आना चाहिए, प्लास्टरिंग का काम आना चाहिए, फ्रेम वर्क, सेटरिंग, कारपेंटर का काम आना चाहिए, आयरन बिल्डिंग का काम आना चाहिए। तो लगभग आपके पास दो से तीन साल का अपने कार्य का अनुभव किया हो, मतलब सर्टिफिकेट नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कार्य का अनुभव होना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप आगे प्रोसेस के लिए जाएंगे वैसे ही आपका एक स्किल टेस्ट होगा। मैं बता दूं कि जैसे कोई एक सेंटर आपका चूज होगा, उस सेंटर पे आपका स्किलिंग होगी, मतलब स्किल टेस्ट होगा, इसके बाद ही आप वहाँ जा पाएंगे। तो मैंने बताया जो सैलरी आपका लगभग रुपए है, ये सीटीसी है, एक लाख चालीस हज़ार रुपये लगभग रहेगा या एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये रहेगा। तो ये आपका सीटीसी रहेगा। और इसके बाद क्या है कि आपको बेसिक इंग्लिश बोलने की या समझने की जानकारी होनी चाहिए। जैसे आपको पता होना चाहिए कि पानी को वाटर बोलते हैं, खाने को फूड बोलते हैं, रोटी को ब्रेड बोलते हैं, मतलब छोटी बेसिक जानकारी आपको होनी चाहिए कि आप उनकी बातों को समझ सकें या आप कुछ समझा पाएँ, ऐसी आपके पास समझ होनी चाहिए। और इसके बाद फिर जो भी आप कंस्ट्रक्शन करेंगे उसकी ड्राइंग पढ़नी आपको आनी चाहिए। जैसे मान लीजिए मिस्त्री उस्त्री कोई भी है जो सिरेमिक टाइल्स या मिस्त्री का काम कर रहा है, उसको ड्राइंग पढ़ना वगैरह आता है। तो मैंने बताया कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन ऐसा नहीं है कि आपका आपका हाई स्कूल हो या एट्थ हो, अगर आपने पढ़ाई नहीं भी किया है, आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप आ सकते हैं, अगर आपको कार्य का अनुभव है। इसके बाद चयन प्रक्रिया क्या होगी, जो भी बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे गूगल फॉर्म के थ्रू या आ, किसी अन्य माध्यम के थ्रू, तो उनको <clears throat> मतलब पहले आपका एक पहले आपके दस्तावेज़ या आपका उम्र, जाति वाति का पता किया जाएगा, जो भी आपका नाम पता होगा, उम्र होगा, है ना, तो इन सब की पुष्टि की जाएगी। पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर दीजिए। आपके जिस भी ज़िले में है, जिस भी राज्य में है, तो हर जगह लेबर ऑफिस बने होते हैं, आप वहाँ पे जाके सारी सूचना प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि हर जगह जितने भी लेबर्स ऑफिस हैं तो उस जगह सूचना दे दी गई है और आप वहाँ जाके भी सारा संपर्क कर सकते हैं। जैसे मैं कानपुर की बात करूँ तो कानपुर में लेबर ऑफिस बना हुआ है। जैसे ही आप एम्प्लॉयमेंट ऑफिस आते हैं जो कि आपका गोल चौराहे के पास बना हुआ है, अगर आप वहाँ पे आते हैं तो उसके सामने ही आपका लेबर ऑफिस है। आप वहाँ पे आकर जानकारी ले सकते हैं कि मुझे इजराइल के लिए जाना है, अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह ले आइए। तो आपको वो सारी जानकारी दे देंगे कि पासपोर्ट कहाँ बनता है, कैसे बनता है और किस किस बेस्ड पे आप जाएँगे, तो सारी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसी है, तो आप इस मौके को मत चूकिए। <clears throat> तो आ, मैंने बताया कि अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप लेबर ऑफिस जा सकते हैं, वो किसी भी ज़िले हो सकता है, कानपुर में है, लखनऊ में है, या आप जौनपुर में हैं, आप अमरोहा में हैं, किसी भी ज़िले में आपके लेबर ऑफिस जहाँ पे है तो वहाँ पे आप जाके पहले संपर्क करिए। और मैंने बताया आपको कि गूगल फॉर्म आपको भरना होगा, गूगल फॉर्म भी भरना होगा। अगर मान लीजिए कि आपको सब कुछ समझ में आ गया है तो आप गूगल फॉर्म भरिए, आपके पास आपका नंबर वगैरह उसमें रहेगा तो खुद ही वो लोग कांटेक्ट कर लेंगे। और जब भी कभी आपका इंटरव्यू या स्किल स्किल टेस्ट होगा तो वो आपको फ़ोन आदि के माध्यम से सूचित भी कर देंगे। और मैंने जैसा बताया कि जब भी आपका वो रहेगा व्यवसाय, तो आपको यही सिरेमिक टाइल्स में काम करना चाहते हैं, या प्लास्टिक में करना चाहते हैं, या फ्रेमवर्क शटरिंग में करना चाहते हैं, या आयरन बेंडिंग में करना चाहते हैं, इसको आपको भेज भेजना होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस किस डिडक्शन कहाँ कहाँ होगा, कितना कितना होगा, वो मैं बता दूंगा आपको। तो चयनित अभ्यर्थी जो होंगे उनको पहले प्री डिपार्चर ट्रेनिंग भी दी जाएगी, पहले आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, बाद में फिर आप सीधे इजराइल के लिए निकाले जाएंगे। फ़्लाइट व्लाइट का टिकट उकट आपको बुक करना होगा। मैं बता दूं कि जो बच्चे यहाँ पे काम करेंगे उनका कॉन्ट्रैक्ट होगा कम से कम आपका एक साल और मैक्सिमम पाँच साल तक आप वहाँ काम कर पाएंगे। भारत में से आने जाने की सुविधा आपको स्वयं ही व्यय करनी होगी। इसके बाद फिर आपका चिकित्सा बीमा और इसके बाद बहुत सारे बीमा होंगे, उसका भी व्यय आपको स्वयं करना होगा। तो चलिए मैं दिखाता हूँ अगर डिडक्शन कहाँ कहाँ होगा। डिडक्शन के लिए क्योंकि कुछ सैलरी काफ़ी कट के आएगी, तो देखिए यहाँ पे मैंने दिखाया है वन इजराइल न्यू सेकल जो है इक्वल टू अभी का जो रेट है बाईस दशमलव नौ दो है। मतलब अगर एक इजराइल का आप रुपए पाते हैं तो आपको इंडियन रुपीज़ के अनुसार बाईस दशमलव नौ दो होता है। अभी तेईस था, अभी जस्ट ये आपका फ्लक्चुएट करता रहता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि रिडक्शंस कहाँ कहाँ होंगे। <clears throat> तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जॉब रोल में क्या है, प्लास्टरिंग वर्क मिशन का है जो प्लास्टर वगैरह करते हैं, सिरेमिक टाइलिंग का है, बिल्डिंग फ्रेमवर्क का है, आयरन बेंडिंग का है। जॉब लोकेशन आपका इजराइल रहेगा जैसा मैंने आपको बताया है। मिनिमम आपका एक्सपीरियंस आप तीन साल का होना चाहिए। सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट नहीं, लेकिन आपके पास नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि आप वहाँ पे काम करना चाह चाह रहे हैं तो नॉलेज तो आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पर required minimum qualification able to communicate, आप बात कर पाएँ सही से, ये तो होना ही चाहिए सभी के लिए। 21 से 45 साल तक के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो स्पेशल डिपॉजिट फंड, आपको जो फंड डिपॉजिट करना पड़ेगा at a time of leaving Israel, जब आप इजराइल छोड़ेंगे तो उस समय आपका सात सौ चौंतीस एन आई एस, मतलब इजराइल की जो करेंसी है उसमें मान लीजिए तेईस का मल्टीप्लाई कर लीजिए, इतना करेंसी आपको स्पेशल डिपॉजिट करना होगा, मतलब जब आप उसको छोड़ेंगे इजराइल को तब। सैलरी आपको इकसठ सौ रुपये एन आई एस मिलेगा, मतलब इकसठ सौ मल्टीप्लाई बाई तेईस कर दीजिए तो जो बनता है वो आपकी सैलरी होगी। इसमें डिडक्शंस कहाँ कहाँ होंगे, दस परसेंट तो आपका टैक्स कट जाएगा सैलरी का। इसके बाद फिर सोशल सिक्योरिटी इंश्योरेंस होगा zero point zero four percent का, जो भी सैलरी आपकी बनेगी। खाना आपको स्वयं करना पड़ेगा, कंपनी आपको नौ घंटे जॉब कराएगी सभी के लिए। इसके बाद फिर ओवर टाइम जो है अगर कराती है उसका पैसा आपको अलग से पे करेगी। वर्किंग आवर आपका, वर्किंग डे आपका छब्बीस दिन रहेगा, छुट्टियां भी मिलेंगी आपको। रहने का आपका जो चार्जेस होंगे वो कि पेड बाय कैंडिडेट रहेगा, जो आपको ही चार्ज करना पड़ेगा। Two seven eight point nine four multiply by twenty three कर लीजिए से लेके चार सौ निन्यानवे दशमलव आठ दो मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी थ्री कर लीजिए, ये आपका रहने का रहेगा, लगभग ग्यारह हज़ार निकलता है, ऐसे ही कुछ होगा, देख लीजिएगा आप लोग। इसके बाद आपका मेडिकल इंश्योरेंस भी कटेगा one thirty four point four six, तो ये आपके सैलरी से कटेगा, एन आई एस रहेगा ट्वेंटी थ्री का, यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं आप, देख सकते हैं कितना कटेगा। इसका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड आपका वन से फाइव ईयर रहेगा। इसका जॉब लोकेशन आपका इजराइल मैंने बता दिया आपको। E C R passport accepted और नॉट, यस आपका पासपोर्ट एक्सेप्टेड होगा। पासपोर्ट अगर आपके पास नहीं भी है तो भी आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप लेबर ऑफिस में जाते हैं और वहाँ किसी से अधिकारी से कांटेक्ट करते हैं तो वो आपकी मदद भी करेगा कैसे बनेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा गवर्नमेंट का स्कीम है तो इसलिए फास्ट वर्किंग भी हो सकता है। पीसीसी और any other document is required for visa और टिकट प्रोसेसिंग, तो मेडिकल एंड वीज़ा आपका होना चाहिए, तो वीज़ा वीज़ा तो बनवा दिया जाएगा, है ना। जब आप जाएंगे वहाँ संपर्क करेंगे तो आपको खुद ही जानकारी मिलेगी, है ना। जिस ज़िले में आप होंगे, मान लीजिए आप छत्तीसगढ़ में हो तो छत्तीसगढ़ में लेबर ऑफिस में चले जाइए, तो मतलब हर जगह नोटिफिकेशन पहुंच चुकी है, आपको कुछ करना नहीं है, बस आप आसपास के एरियाज़ में चले जाइए। और गूगल फॉर्म आपको ज़रूर भरना होगा। नॉर्मल और G A M C A medical as per Israel via centre. तो लीव बेनिफिट्स क्या है, जो भी आपका इजराइल लेबर लॉ करता कहता है कितनी छुट्टियां होनी चाहिए उसी अनुसार आपको मिलेगा। इंटरव्यू टाइप क्या है, ऑफलाइन होगा। मैंने बताया कि इंटरव्यू आपका किसी एक सेंटर पे करा लिया जाएगा, मान लीजिए वो नोएडा हो सकता है, दिल्ली हो सकता है, आपका छत्तीसगढ़ हो सकता है, कहीं भी एक लोकेशन चुना जाएगा जहाँ पे आपका जो भी स्किल होगा उसके अनुसार आपको क्या किया जाएगा, स्किल टेस्ट की जाएगी।
इसके बाद फिर visa, offer letter, Israel labour contract cost है ना, पेड बाई कैंडिडेट रहेगा। ज्वाइनिंग फ़्लाइट, आने जाने का टिकट भी आप ही को ही बियर करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंटेशन फैसिलिटीज़ फ़ीस ये भी आपको खुद ही बियर करना पड़ेगा। मेडिकल टेस्ट चार्जेस जो भी आपका मेडिकल वेडिकल होगा इंडिया में वो भी आप कैंडिडेट ही पेड करेगा। लैंग्वेज बेसिक आपको इंग्लिश आनी चाहिए, मैंने आपको बताया। इसके बाद यहाँ पे देखिए सारी वर्किंग दी गई है कि required to perform a routine masonry works such as brick work, जैसे आपको जैसे चुनाई उनाई होती है तो ईंटा उटा जोड़ना होता है, वो सारे काम आने चाहिए। इसका फिर सारे प्लास्टरिंग आना चाहिए, ठीक है, जितने भी आपके काम होते हैं वो सब आने चाहिए। बेंडिंग में क्या होना चाहिए वो सारा यहाँ दिया लिखा है, किसमें क्या काम आना चाहिए वो सारा जानकारी दी गई है। तो <clears throat> जो आपकी सैलरी एक लाख चालीस हज़ार आप देख रहे थे, उसमें से आप ये सारे डिडक्शंस कर लीजिएगा। इसके बाद जो सैलरी बनेगी वो आपके पास इन हैंड आएगी। तो काफ़ी अच्छी अवसर है, जो बच्चे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो ज़रूर पार्टिसिपेट करें। मैंने बोला डिस्क्रिप्शन में मैंने गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उसको ज़रूर भरें। और जो भी व्यवसाय दिया गया है उसमें प्लास्टरिंग वर्क, मिशन या सिरेमिक टाइलिंग या बिल्डिंग फ्रेमवर्क या आयरन बेंडिंग जो भी आप करना चाहते हैं इसको ही मेंशन करें। आईडी में मैंने बताया कि आप अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक मत दीजिए, और इसके अलावा आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी कार्ड या अदर कोई भी आपके पास आईडी प्रूफ है आप उसको मेंशन कर सकते हैं। अगर आपके पास पासपोर्ट का नंबर है तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने में आपकी मदद करेगा लेबर ऑफिस। आप अपने नियरेस्ट जो भी आपका लेबर ऑफिस है वहाँ आ सकते हैं, या आप मेरे से गवर्नमेंट आईटीआई पांडुनगर कानपुर में भी मुलाकात कर सकते हैं, तो मैं भी आपकी मदद करूँगा, कैसे क्या काम होगा सारी जानकारी दूँगा। इसी प्रकार मैं आपको और वीडियो देता रहूँगा। अभी तक के लिए जय हिंद, जय भारत।